फ्रेंड्स आज मैं आप लोग को क्रिस्पी फ्रैट चिकन टंगरी की रस्पी शिया करने वाली हूँ अगर आप लोग नॉन विच पसंद करते हैं तो आप लोग इस रस्पी को जरूर ट्राइ किजेगा क्योंकि यह बहुत ही अमेजिंग रस्पी है मेरी फेवरेट रस्पी बन चुकी है यह तो और मैं तो इसे हमेशा ही अपने घर पर बनाने वाली हूँ तो आप लोग भी अपने घर पर इसे जरूर ट्राइब किजेगा फ्रेंड्स यह बहुत अमेजिंग रस्पी है अगर आपने की एफसी कचिकन खाया होगा तो यह आज आपको उसका याद द चारी करेंगे तो मैंने यहां पिलिया है हाफ कटोरी जितना दही जी हां यह देखिए यह होमेट दही है आप मार्केट का भी दही यूज कर सकते हैं अब इसके साथ मैं डालने वाली हूँ वन टेबल इस्पून जिंजर गार्लिक पेष्ट जो घर का चमच होता है नॉर्म अब नमक ले रही हूं मैं वन espoon इसमें नमक डाल रही हूं अब अपने स्वाट के अनुसार इसमें नमक डाल लीजेगा इसके साथिसाथ मैं इसमें वन टीइबल ब्लैक पेपर डाल रही हूं यानि की काली मिर्च का पाउडर हाफ टीश पून हल्दी पाउडर यह मैं थोड़ा कलर के लिए डाल रही हूं अब मैं इसमें डाल रही हूं वन टीस्पून लाल मेज पाउडर इसके साथ दो टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूं गरम मसाला हम जो घर में और मल गरम मसाला यूज करते हैं वही मैंने लिया है अब यह देखिए जिस काटोरी में दही था उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल करके इसमें डाल दिया है सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे mix करने के बार अब यह देखिए यह मैंने लिया है leg piece तो leg piece को मैंने धो करके अच्छे से इसे यह देखिए मैंने बीच बीच से थोड़ा काट दिया है इससे क्या होता है चिकन में बहुत अच्छे से यह marination जो हमने बनाया है वो चला जाता है और जब हम इसे fry करते हैं तो यह बहुत जल्दी पक जाता है अब सारे चिकन को हम इसमें डाल देंगे अच्छे से सब को mix करेंगे मैं आपको बता दूँ आप इसे हाथों से ही mix करिएगा ताकि जो हमने marination बनाया है वो अच्छे से इसमें चला जाए यह देखिए अब क्या करेंगे एक छोटा बरतन लेंगे अब इसमें हम सारे चिकन को डाल देंगे अच्छे से पूरे चिकन को हम इसमें डालेंगे बिल्कुल जगह हमें नहीं छोड़ना है बिल्कुल गैप नहीं छोड़ना है अच्छे सिक्दम दबा दबा करके हमें इसमें डालना है यह हम इसलिए कर रहे हैं ताकि यह देखिए जो मैरिनेशन बचा है इसे हम उपर से डालेंगे अब इसे डालने के बाद आप इसे तीन से चार घंटे मैरिनेट होने के लिए फ्रिज में रख दीजिए अगर आपके पास कम टाइम है तो कम से कम आप दो घंटे तो से रखिए ही इसे बहुत अच्छे से चिकन में मेरीनेशन हो जाता है अब तक जब यह मेरीनेट हो रहा है हम पर हापे हरी जटनी बना लिते तो मैंने यहां पर लिया है चार हरी मिर्चे तीन से चार लग्रण डालीज जित है पूदी ने के पत्ते अब इन सब को हमें करना क्या है इसके साथ मैंने यहां पर लिया है ठोक्षि लिया है जो ​​ इदम स्वरokenी용 काधी ने कि अधुधा लिए अब एक ज लेंगे और इन सब को इसमें में दाल देंगे, ध्यान रखेगा फ्रेंड्स हमें इसमें पानी नहीं डाल ला है, आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा लेमन जूस भी डाल सकते हैं, जो नीम्बू का रस होता है वो, अब हम इसका एक अच्छा पेस्ट रेडी कर लेंगे, यानि कि इसकी चटनी बना लेंगे, यह देखिए, चटनी बन करके त्यार है, इसे एक कटोरे में निकालते हैं, देखिए फ्रेंड्स किती बढ़िया चटनी बनी है न, बिल्कुल मार्केट जैसी, अब इसमें नमक डालेंगे, तो मैंने यहां पे हाफ टे स्पून नमक लिया है, आप अपने स्वात के अनुस और यहां पर मैंने लिया है, एक कटोरी भर करके मैदा, अगर यह फ्रेंड्स थोड़ा सा जादा भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो घर का नॉर्मल कटोरी होता है, उससे मैंने एक कटोरी मैदा लिया है, और उसी का हाफ कटोरी मैंने यहां पे लिया है, कॉन टीस्पून मैंने इसमें काली मिर्श पाउडर डाला है हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर यह ओप्शनल है मैंने कलर के लिए डाला है अब यह देखे फ्रेंड्स मैंने लिया है औरेगैनो तो अब हम इसमें डालने वाले हैं औरेगैनो तो मैं इसमें 2 टीस्पून औरेगैन 6 अब इसे कर लेते हैं और इसे मैदे में जो हमने सूखा मैदा न गणते हैं अब यह दला जैते हैं तो संसरे यह विशित कि अप्र घुड़की यह बिल्कुल के अच्छे से पूरा हमें इस मैदे से पूरा पैक करना है यह दिखिए बिलकुल इस साथ से इस तरह से हिलाएं थाकि जो एक्सट्रा मैदि है वो निकल जाए और अब क्या करें यह दिखे मैंने पानी लिया है हमिसे पानी में डाल कर पांस सेकंड के लिए छोड़ देंगे एक कोट और लगाएंगे मैदे का अच्छे से पैक करने का मतलब यह है फ्रेंड्स की जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो इसमें ऑईल नहीं जाएगा फिर से एक बार कोट करने के बाद पानी में रखेंगे और फिर से हम एक बार इसे मैदे में कोट कर देंगे आप अगर बहुत जादा मोटी परत नहीं चाहते होंगे तो आप सिर्फ दो ही बार इसे करें और अब अच्छे से ये दिखें दबाएंगे इस तरह से अच्छे से पुरा लगाने के बाद फिर से एक बार हम इसे उपर उठा करके हिलाएंगे ताकि जो एक्स्ट्रा मैदा हो वो निकल जाए और अब हमने कड़ाई में एक तरफ ऑईल को गरम कर लिया है उसमें हम डाल देंगे ये देखिए ओईल मीडियम गरम होना चाहिए बहुत जाधा नहीं ये देखिए इस तरह से अब ये देखिए अच्छे से पलट पलट करके हम इसे फ्राई कर लेंगे बहुत ध्यान से फ्रेंड्स क्योंकि मुझे आपको दिखाना है इस वज़े से ये गिर रहा है वरना ओ हमने जो पलटा है चिकन को कितना अच्छा दिख रहा है फ्रेंड्स उसकी लेयर आप देख सकते हैं फ्राई हो चुका है अब ये देखिए चिकन को निकाल लेंगे इसी तरह से सारे लेक को हम फ्राई कर लेंगे तो दिख रही है ना फ्रेंड्स बिलकुल के एफसी स्टाइल की चिकन खाने में भी बहुत अमेजिंग है आप जरूरी से ट्राई किजेग अपने घर पर और मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आपको मेरी रेस्पी कैसी लगी अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर क्या कीजिए और कमेंट तो जरूर करके बताईए किजिए फ्रेंड्स क्योंकि आप लोग मुझे कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़कर तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ थैंक यू कर दो